मैं नाम जोतिंद्र जवेरी है और मैं सोशल मीडिया मार्केटिंग में स्पेशलाइडेशन लगता हूँ तो इसके बारे में मैं बताना चाहता हूँ सोशल मीडिया मार्केटिंग, ये नया तरीका है, मार्केटिंग का, इंटरनेट दुआरा, तो अभी हम किसी को भी पुछेंगे, कि आपके पास वेबसाइट है क्या, तो हमेशा लोग बोलेंगे, हाँ हाँ, कुछ वेबसाइट है, some xyz.com या जो भी है, तो इसे competition के पास में भी वेबसाइट तो है, इसलिए हम चाते हैं कि हमारा वेबसाइट आ गया आए, तो सब लोग ने फिर सर्च इंजिन उप्टिमाइजेशन किया, सर्च इंजिन उप्टिमाइजेशन, माने सर्च इंजिन में अगर कोई ढूंडे, या मानो Google सर्च में कोई नाम डाले, तो ह आगे क्या करने का वो प्रश्न है, तो उसका उत्तर है वेब 2.0, यह जो है नया टेकनोलोजी आया है, वेब 2.0 के जो वेबसाइट है, वो अलग तरीके से हो गया है, और उसमें जो खास अपने को एडवांटेज है, जो अपने को फाइदे से है, वो मैं बताना चाहता हू तो सोशिल मीडिया मार्केटिंग वेब 2.0 में करने से अपने को एक तो यह बड़ा फाइदा होता है, कि वेबसाइट इंटरेक्टिव होती है, मतलब एक वाजू से नहीं होती, अभी के जो भी वेबसाइट है, वो लोग देख सकते हैं, लेकिन आगे उसके कोमेंट नहीं पड़ा चेंज हो गया, और दूसरा जो चेंज हुआ, वो बहुत आश्चरे वाला है, कि वेबसाइट आज कोई भी बना सकता है, अभी देखिए, आज वेबसाइट किसी को बनाना है, तो कोई तो भी जानकार के पास जाना पड़ेगा, इंटरनेट प्रोग्रामर, जिसको जावा लेंग्वेज मालूम है, या एच्टी एमेल मालूम है, अभी कोमनमेंट या तो जो बिजनेसमेन है, उसको तो इंटरनेट प्रोग्रामिंग लेंग्वेज मालूम नहीं है, मतलब कि उसको किसी के उपर आधा रखना पड़ता है, अवलंबूर रखना पड़ता है, तो हम चाहते हैं कि आप अपना ही क्यों वेबसाइट ना बनाए तो आपको कोई HTML या Java या Internet Programming की Knowledge की कोई आवाशक्ता नहीं है कोई भी व्यक्ति आज मिनिट में वेबसाइट बना सकता है और ये बहुत बड़ा फाइदा है दुसरा उसमें Advantage ये है कि Cost कि हर एक आत्मी हुमेंशा पूछेगा कोई भी बिजनेसमें पूछेगा कि ठीक है मैं वेबसाइट मनाया तो उसका खर्चा क्या आएगा इतने पैसे देने पड़ेंगे है ना तो आपको ये आश्चर होगा कि ये फ्री है बिल्कुल फ्री विनाश शुल्क आप एड़र्टाइजमें इंटरनेट में कर सकते हो कोई पैसे देने की आवश्यक्ता नहीं है तो मैंने ये तीन मुख्या उसका जो भी Advantage है Benefit है वो मैंने बताया आपको अभी ये कैसे कर सकते हैं उसके बारे में कुछ जानकारी देता हूँ एक तो हम कुछ एक्जामपल ले लेते हैं और एक जो बहुत ही मतलब popular example है सबको पता है वो है Facebook मैं Facebook का नाम पहले लेता हूँ क्योंकि लोगों को ये नाम सुना रहता है तो आज Facebook के द्वारा आप marketing कर सकते हो एक तो आप Facebook में अपना ID बना लो एकांट बना लो उसके लिए आपको फक्त एक email ID की आवाश रकता है फ्री हो जाएगा और दूसरा एक आप Facebook पेज बना सकते है तो जब आप Facebook में जाओगे वहाँ create page करके आप click करो और आप एक page बना सकते हो Facebook page is like your legacy website जो आपकी website है उसी तरह यहाँ पर आप अपने कुछ जो भी जानकारी देना चाहते हो वो डाल सकते हो, लोगो डाल सकते हो, पंचलाइन डाल सकते हो कुछ pictures हो, या वीडियो हो जो है Facebook page का यह बहुत ही अच्छा तरीका है website बनाने का और इसमें आपको कोई technology नहीं आएगी कोई IT के expert बास जाने की जोनत नहीं है आप चित्र बनाया, पिक्चर बनाया आप immediately उसको upload कर सकते हो और दुनिया देख सकती है इंटरनेक्ट में advantage तो आपको पता है कि there is no physical limitation इसमें कोई ऐसी कोई नहीं है कि मैं मुंबई में करता हूँ तो दिली वाले नहीं देख सकते है आज वो limitation कोई नहीं रहा इंटरनेट में आप ब्राजिल में भी advertisement कर सकते हो और फ्रांस या अमेरिका या जर्मनी में भी कर सकते हो तो facebook page बनाने की आवरशक्ता है और दूसरा facebook में आप group बना सकते हो अप group बनाके आप community को invite करो और community वहाँ पर discuss करेंगे मनो आपका कोई अप चित्रकाम करते हो चित्रकार हो art और आपने pictures बनाए तो आप एक art gallery का group बनाओ जिसको art gallery में interest है वो वहाँ पर आके discuss करेंगे तो facebook में आप तिन चीज करो एक तो id बनाओ दूसरा facebook page और तिसरा आप facebook group बना सकते हो और दूसरा मैं एक example देना चाहता हूँ YouTube का YouTube ये free माध्यम है जहां आप video अपलोड कर सकते हो और YouTube ये second largest search engine in the world दुनिया भर में एक तो search engine गूगल का आपको बता है और दूसरा है YouTube किसी को कुछ भी देख रहा है सर्च कर रहा है तो वो YouTube में जाके बता है तो वहाँ पर आपका video आजाएगा अब आपको एक छोटी company है एक उधारण के तोर पे मैं समझो चाय की company है और उसको एड़ोटाइजमेंट करनी है और एक बड़ी company है corporate multinational company multinational company के पास बहुत बड़ा budget रहेगा छोटा company के लिए भी उसके साथ Facebook में या YouTube में एड़ोटाइजमेंट करने से वो चाय का जो भी commercial है या जो भी आपकी movies है वो आपको वहाँ पर एड़ोटाइजमेंट के लिए दे सकते हो और free तो Facebook में अब YouTube की वहाँ पर embed कर सकते हो वहाँ पर डाल सकते हो वो link जो है वहाँ Facebook में YouTube की आ जाएगी तो वहाँ channel में आपका वहाँ पर advertisement हो जाएगा और तिसरा तरीखा है marketing का एक छोटा मेसेज देने के लिए इंटरनेट द्वारा एक बाते हम है हमको SMS सबको पता है texting जो बोलते है mobile phone के द्वारा हम SMS जो बेज़ते है तो वैसे आप SMS जो छोटा कोई भी मेसेज देना चाहते हो वो आप Twitter द्वारा बेज़ सकते हैं तब Twitter.com में आप स्वाइट में जाईए वहाँ पर अपना registration कराईए free है कोई पैसा नहीं देना पड़ता और आप tweeting कर सकते हो माने message बेज सकते हो जो लोग आपके follower है उसको instantly message मिल जाएगा automatic email आता है तो यह tweet हुआ है तो यह सब चीजे है इसको हम digital platform बोलते हैं वैसे कुछ 50 digital platform है मने तीन उदारण दिये आपको ऐसे बहुत है कोई थोड़ा professional marketing करना चाहता है professional लोगों के साथ में तो linkedin.com है linkedin.com में आप free registration कर सकते हो again linkedin में आप group बना सकते हो आप page बना सकते हो linkedin page आपकी website के जैसा ही है और उसमें आपको कोई technology की knowledge की आवशकता नहीं है क्योंकि जरूरी नहीं है कि सभी marketing लोग technology या information technology में वहाँ पर वो लोग मतलब आता हो या जानते हो तो आज कोई भी business man even housewife कोई भी बना सकता है तो आप linkedin में आप marketing करो और एक और उदहरन में देता हूँ उसको ब्लोग बोलते हैं ब्लोग बी ए लोजी तो ब्लोग के दोरा आप website बना सकते हो पाच मिनिट में अपकी website तयार फ्री और वो website में आप जो भी article देना चाते हो अपने product या service के बारे में बताना चाते हो तो आप वहाँ लिख सकते हो इसको post बोलते हैं अप post कर दो और वो ब्लोग में आ जाएगा तो उसके लिए जो digital platform है मैं दो उधारन देता हूँ एक है wordpress और दुसरा है blogger तो आप blogger.com में चाहिए email id चाहिए email id होना चाहिए और आपका blog पाच मिनिट में तयार हो जाएगा और वो blog जारा बनाई गई जो website है वो कोई भी देख सकता है internet के उपर अप logo डाल सकते हो आपका जो भी slogan या punch line है और लोग उसको subscribe करेंगे और ये community अपनी बनती जाएगी जो community है वो आप समझ लीजिए कि stakeholder की बनाने की है stakeholder माने अपने customer prospective customer employees, relatives, friends, shareholders ये सब की एक community होती है और ये community manager ये काम करता है तो इतनी मैंने जानकरी भी आपको और कुछ जानना है तो आप मुझे contact कर सकते हो मेरा website मैंने ये सब demonstrate किया है dnserp.com इसके उपर आप लिख लीजिए dnserp.com झाल कर लो एक लोग लाई